हेलो डिया स्टुडेंस, वेली कम दू डार केमिस्ट्री, हम लोग आजके वाले क्लास में जो पॉपुलर जो नेम रियाक्शन होई है, ओ है हांस्टाई का रियाक्शन, ओके बेटा, यहां पर हम लोग यहां पर पोडक्ट फर्मेशन क्या होता है और उसके अंदर जो होता है ओकुछ हम लोग रही वाला क्लास में जामेंगे यहां पर अक्ट्रोर होता क्या है कोई भी सिल्वर सॉल्ट और कार्बोशिलिया से तुम लेलो उसमें अगर तुम BR2 and CCl4 that is carbon tetra chloride and you can also reflux in heating condition कोई भी एलिफेटिक और एरोमेटिक सिल्बर सॉल्ट कॉनबर्ट हो जाएगा ब्रोमीन डेरिवेटिव में और अल्सो दा यू कैन क्रेट और फर्मेशन दा क्लोरीन डेरिवेटिव अल्सो यहां पार जो मेकानिजम है तोटल फॉर स्टेब फॉलो गतता है तो विकन अल्सो फॉलो धा फॉर स्टेब अब दा रियाक्षाड ओके सो क्या-क्या है फॉर स्टेब वो कुछ हम लोग यह वाले क्लास में देखेंगे ठीक है ना So, let's do the mechanism, actual में क्या होता है, so step 1 में जो first step है, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर जो silver acid है, sorry, silver salt of carboxylic acid and we can put here bromine. यहाँ पर क्या होगा, जो bromine, bromine में जो covenant bond है, वो तोड़ जाएगा, जब एई वाला oxygen ब्रोबिन में अटक करेगा, अटक करने के बाद क्या होगा? यह क्या है यह है निक्लोफाल वह इलेक्ट्रोफाल के अटक करने के बाद वह वाला बॉंड यहाँ पर घुम जाएगा घुमने से क्या होगा घुमने से यहाँ पर जो फॉर्मेशन होगा वह क्या होगा ठुमने मनशने से करने लैसर करने लैसर CBthree OVR पर पर यह मु strony बजिगे tenशने से क OceanOR, Hinaux, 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 Hinauxensaול, Hinaux, Hinaux, Hinaux nineutearen okay after that that is the step one that is the ionic condition after that we are getting इस टाइब ओप इंटर्मीडियेट होएं ओयार एड़ेट हैर हीट इस साइन का मतला हीट ओके फिर देने से क्या होगा फिर देने से यह वाला जो बॉन्ड है ओब बॉन्ड तूट जाएगा तूटने से क्या होगा ओ हो मुलाइटिक फिसन होगा अगर तूम किसी भी मीडियम पे हीट दे दो उसमें क्या होता है उसमें जो कोवलेंड बॉन्ड है ओ हो मुलेटिक क्लिवेच ब्रेकेच करेंगे ओके ब्रेक करने से क्या होगा ब्रेक करने से यहाँ पार रेडिकल फॉर्मेशन होगा रेडिकल से यह वाला रेडिकल रेडिक स्टेप थ्री में क्या होगा स्टेप थ्री में एही वाला जो इंटर्मीडियर है वह फातर ब्रेकच कर जाएगा ब्रेक करने से क्या होगा यहां पर सियोटू जो गया से ओप होगा यहां पर क्या है कोब्रेंट बांड का मतला भी है दो इलेक्ट्रों इधर है ओ दो इलेक्ट्रों क्या होगा इधर भी से मेकानिस्स होलो होगा ओ है होमोलेटिक लिवेज आप्र दाट वी अर गेटिंग छी रेडिकल एड़ C 4 रेडिकल एड एड C रेडिकल यहां पर क्या होगा यहां पर bond formation होगा that is CO2 formation होगा okay last year में क्या होगा last year that is step 4 जो methyl radical है और एही बाला तो ब्रोमिन जो एक्स्ट्रा था ओ ब्रोमिन इधार पर methyl group के साथ जोड़ जाएगा जोड़ जाने से क्या होगा जो अमारा required product है that is bromine derivative that is our product okay so overall reaction of this mechanism so that is the main product and also same path also followed by the aromatic compound okay thank you so much best of luck